तो दोस्तों, आज की video में हम लोग बात करेंगे इस बहुत ही खूबसूरत से एक ये पौधे के बारे में। ये जो आप देख रहे हैं, ये allamanda की bush है। अलमंडा में दो तरह की जो कॉमन आपको वैरायटी देखने को मिलेगी, उसमें एक ये बुश की वैरायटी रहती है और एक इसमें बेल वाली वैरायटी भी आपको नर्सरीज पर ईजिली मिल जाएगी। तो आज अगस्त की दो तारीख है और आज इस पौधे की मैं जो ये नर्सरी से लेकर आया था, ये वो वाला प्लांट है आपके साथ कुछ दिन पहले नर्सरी शॉपिंग video में शेयर भी किया था। ये जो पौधा है लगभग मुझे सौ रुपये के अंदर नर्सरी से मिला था। इस पौधे की repotting आपके साथ शेयर करूंगा। हालांकि इस साल मुझे ये पौधा जो है ये थोड़ा सा कॉस्टली मिला है। लास्ट ईयर भी ये प्लांट मैं नर्सरी से लेकर आया था और मैंने लगाया था अपने पास और आपके साथ video भी शेयर की थी। तो ये वो लास्ट ईयर वाला प्लांट है जो मैंने लास्ट ईयर ग्रो किया था। तो आप भी सोचेंगे कि ये प्लांट इतना छोटा और वो प्लांट इतना बड़ा क्यों, ऐसा क्यों डिफरेंस है दोनों के अंदर, जबकि इसे एक साल हो चुका है मेरे पास। एक्चुअल में दोस्तों क्या है, ये जो अलमंडा का पौधा है ये एक पेरेनियल प्लांट है, एक परमानेंट प्लांट है, लेकिन इसका जो मेन फ्लावरिंग सीजन रहता है वो बरसात के मौसम से स्टार्ट होता है। लगभग जुलाई अगस्त के मंथ से, जून जुलाई, जहाँ पर जून में बारिश शुरू होती है वहाँ से ये जून में, और हमारे यहाँ पर लगभग जुलाई के एंड में बरसात जो शुरू होती है, तो जुलाई अगस्त से लेकर अक्टूबर और नवंबर स्टार्टिंग तक इसका जो फ्लावरिंग का जो टाइम रहता है। और उसके बाद जैसे ही सर्दी का मौसम आता है, बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है हमारे यहाँ नॉर्थ इंडिया में, तो बहुत ज़्यादा सर्दी में जब टेम्परेचर 10 डिग्री से नीचे चला जाता है तब ये पौधे जो हैं ये डोरमेंसी में चले जाते हैं और अपनी सभी की सभी जो पत्तियां हैं वो गिरा देते हैं। हालांकि अगर रूटीन में बात करूं तो इन पौधों को आप रेगुलर जो है वो पानी दीजिए। लगभग जब थोड़ी सी मिट्टी का सरफेस ऊपर से आपको ड्राई दिखे आप पानी दीजिए। बहुत ज़्यादा ओवर वाटरिंग भी नहीं करनी और बहुत अंडर वाटरिंग भी नहीं करनी इन पौधों को। एक मॉडरेट पानी जो कह सकता हूँ, एक मॉडरेट वाटरिंग करनी है आपने इन पौधों को। तो उस कंडीशन में ये बहुत खुश रहते हैं। लेकिन डोरमेंसी के टाइम में इन पौधों को पानी बहुत कम चाहिए होता है, इन्हें रेगुलर वाटरिंग की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं रहती। तो लास्ट ईयर हमारे यहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिश हुई विंटर सीज़न में। बहुत ज़्यादा बारिश होने से, क्योंकि ये एक सन लविंग प्लांट है, धूप वाला पौधा है, इसको धूप पसंद रहती है, इसलिए मैंने इसको बिल्कुल बाहर जहाँ पूरी धूप पड़ती थी वहाँ पर ग्रो किया था। ज़्यादा बारिश पड़ने से ये पौधे की जो रूट्स हैं वो गलने लगी और पौधा जो है वो बिल्कुल, इसकी पत्तियां तो वैसे भी गिरनी ही थी बरसात के मौसम में या फिर उस समय जो डोरमेंसी का इसका टाइम था, तो इसकी जो ब्रांचेस थी ऊपर से वो भी बिल्कुल डेड हो गई और वो बिल्कुल आ, कह सकते हैं उसके अंदर जो ग्रीनरी थी वो बिल्कुल ख़त्म हो गई, तो बिल्कुल ड्राई हो चुकी थी वो ब्रांचेस।
मुझे ऐसा लगा कि ये पौधा जो है वो फिर से सर्वाइव नहीं करेगा और ये नहीं बचेगा मेरे पास। तो इस पौधे को मैंने बहुत टाइम तक वेट की, लगभग मई के मौसम तक मैंने इस पौधे की ग्रो होने की वेट करी और उसे पोट से नहीं निकाला, लेकिन ये ग्रोथ नहीं कर पाया। उसके बाद मैंने इसकी सभी ऊपर से जितनी भी ब्रांचेस थी वो कट कर दी। कट करके इसका जो रूट का ये पोर्शन बचा था, देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, इसके पास सिर्फ इस तरह से रूट्स का जो ये पोर्शन बचा था, बस नीचे रूट्स थी। तो इन रूट्स के पोर्शन को मैंने निकाल कर इस छोटे से ये पोर्ट में रिपोर्ट कर दिया और इसका जो पुराना पोर्ट था इसको अपने पास रख लिया। लेकिन कुछ ही टाइम के बाद इस पौधे ने दोबारा से, अगर आप नोटिस करेंगे तो देखिए रूट्स के पोर्शन में से बिल्कुल अपनी जड़ में से नीचे से ग्रोथ स्टार्ट कर दी और फिर से ये ग्रो होकर निकल आया। तो इससे तो आपको ये पता भी चल गया कि ये प्लांट बहुत ही हार्डी प्लांट है। इन प्लांट्स को आप ऐसा मत सोचिए कि ये प्लांट बिल्कुल आपके पास ख़त्म हो जाएंगे। ये बहुत जो है एक हार्डी वैरायटी है और बहुत लंबे समय तक चलने वाले पौधे रहते हैं। इस पौधे की जो repotting है, आज मैं आपके साथ इस मेरे पुराने पुराने जो मिट्टी है उसी के अंदर रिपोर्ट करूंगा। इसके अंदर ऑलरेडी जो है वो 40% जो वो खाद है, गोबर की खाद, और उसके अलावा 30-30% की रेशियो में एक बजरी है और दूसरा मिट्टी है, नॉर्मल जो गार्डन सॉइल है। मिट्टी का जो कलर है वो बहुत ही ब्लैक है, आप इसी से आइडिया लगा सकते हैं कि कितनी अच्छी ये मिट्टी है और बिल्कुल भुरभुरी मिट्टी है ये। इसके अंदर प्लांट्स जो है वो बहुत जल्दी से ग्रो करते हैं। तो देखिए मैंने बहुत ही सावधानी से इस पौधे को जो है वो रूट्स के साथ ही बाहर निकाल लिया। अब इसकी नीचे की थोड़ी सी मिट्टी जो है वो रिमूव करके हम इस पॉट में इस पौधे को प्लेस कर देंगे। तो ये देखिए इस तरह से मैंने कुछ इसकी नीचे से जितनी भी ये मिट्टी थी वो रिमूव कर ली है और अब ये बिल्कुल ईजिली जो है वो नई सॉइल में ग्रो हो जाएगा। इसका जो बेस्ट टाइम है इस तरह से अगर आप अपने पुराने पौधे की repotting करना चाहते हैं तो ये जो मानसून का टाइम है इसकी repotting का, इसकी कटिंग ग्रो करने का, तो सबसे ये बेस्ट टाइम है इस समय। तो चलिए ये तो बात हुई इसके लिए खाद fertilizer की, इसकी repotting की। अगर आपका पौधा नया है, आप अभी रिपोर्ट कर रहे हैं तो इस पौधे को कोई ज़्यादा खाद या fertilizer की रिक्वायरमेंट नहीं रहेगी। लेकिन अगर आपका पौधा पुराना है और उस पर फूल नहीं आ रहे तो उसके लिए जो fertilizer देना पड़ेगा उसकी बात करते हैं। आप भी जब भी पौधा रिपोर्ट करें उसको पानी दीजिएगा तो इस तरह से बिल्कुल देखिए मिट्टी जो है वो बिल्कुल वेल ड्रेन्ड रहनी चाहिए। देखिए पानी देने के साथ साथ ही जो है वो पानी ड्रेन आउट होना स्टार्ट हो जाता है, बिल्कुल भी पोट में खड़ा नहीं होता। तो अगर आपका पौधा लगभग एक से दो साल पुराना है और उस पर फूल नहीं आ रहे, पहली बात तो आप उसको पूरे दिन की धूप में रखिए या फिर ऐसी जगह पर रखिए जहां पर इसे लगभग जो है वो छः घंटे की जो डायरेक्ट सनलाइट है वो मिलनी चाहिए। ये जो बुश की वैरायटी है ये परफेक्ट रहती है पोट्स के लिए और एक साथ गुच्छों में फूल भी देती है।
अगर Organic fertilizer की बात करूँ तो Organic fertilizer में जो सबसे बेस्ट फर्टिलाइज़र है वो केले के छिलके और प्याज के छिलकों का जो आप जो उनके लिक्विड fertilizer है वो तैयार कीजिए। वो इन पौधों को लगभग आप वीकली फीड कर सकते हैं। इसको 300 से 400 एमएल इस तरह से फर्टिलाइज़र तैयार करने के बाद इन पौधों को फीड कीजिए, हर हफ्ते वीकली आप फीड कीजिए। दूसरा जो ये फर्टिलाइज़र रहते हैं, जो ये Organic fertilizer हैं, थोड़ा सा स्लो रिलीज रहते हैं। अगर आपके पौधे पर बिल्कुल भी फूल नहीं आ रहे और आप जल्दी से फ्लावरिंग चाहते हैं तो इनके लिए आप केमिकल fertilizer का यूज़ कर सकते हैं। केमिकल fertilizer के तौर पर आप चाहें तो लगभग आठ से दस दाने जो है वो इसको डीएपी के और साथ में इसको म्यूरेट ऑफ पोटैश, जो लाल वाली पोटैश आपको मिलती है सीड शॉप पर, उसका लगभग दो ग्राम वो आप 15 से 20 दिन में एक बार इस पौधे को दीजिए। या फिर आप इसकी जगह चाहें तो एनपीके बैलेंस्ड, जो भी एनपीके 19 19 या 20 20, दोनों में से कोई भी आप आधा चम्मच एक लीटर पानी में डिसॉल्व करके इस पौधे पर स्प्रे भी कीजिए और इसकी रूट्स में भी दीजिए, तो आपको जो रिजल्ट है वो बहुत ही अच्छा मिलेगा। तो बस दोस्तों आज की video में इतना ही। फिर किस दिन मिलते हैं किसी और नई video के साथ, किसी और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye, happy gardening, take care.